18 फरवरी, जीवन की समस्याओं को सुलझाना। जब प्रभु यीशु ने अपने थके हुए चेलों को पाँच हजार लोगों को खाना खिलाने की समस्या को सुलझाने का प्रयास करते हुए देखा, यूहन्ना छह में उसने उन्हें विश्वास और समर्पण के संबंध में एक सबक सिखा दिया। हमें अपनी समस्याओं को सुलझाने के लिए निम्नलिखित कदम उठाने चाहिए। जो कुछ आपके पास है उसी के साथ प्रारंभ करें। इंद्रियास को एक छोटा सा बालक मिला जिसके पास एक थोड़ा सा भोजन था और वह उस बालक को प्रभु यीशु मसीह के पास ले आया। जो कुछ आपके पास है उसे यीशु को दे। क्या वह बच्चा अपना लंच देने के लिए तैयार था? हाँ। हम जहाँ पर होते हैं परमेश्वर वहाँ से प्रारंभ करते हैं। जहाँ हम होते हैं और जो कुछ हमारे पास होता है उसे इस्तेमाल करते हैं। यीशु ने रोटी को तोड़ा और उसके टुकड़ों को अपने चेलों को दे दिया। उसकी आज्ञाओं का पालन करें। चेलों ने लोगों को उसी तरीके से बैठा दिया जिस तरीके से उनसे कहा गया था और उन्हें रोटी के टुकड़े दिए। यदि हम उन चीज़ों को उसे देते हैं जो हमारे पास उपलब्ध होती हैं, तब वह हमें आशीषित करके फिर हमें वापस करता है, ताकि हम उसे दूसरों को पुनः खिलाने में इस्तेमाल कर सकें। परिणाम पर चर्चा करें। रोटी के टुकड़ों से भरी हुई बारह टोकरियाँ सावधानी के साथ उठाई गई ताकि कुछ भी बर्बाद न हो। पौलुस ने उस जीवन की रोटी पर उपदेश को अपने सुसमाचार में जगह दी, जिसे यीशु ने कफरनहूम के आराधनालय में अगले दिन दिया था। यूहन्ना छह अध्याय बाईस से उनसठ पद तक। लोग भौतिक रोटी ग्रहण करने के लिए तो तैयार थे, लेकिन वे जीवन की रोटी को नहीं स्वीकार करना चाहते थे, अर्थात परमेश्वर के पुत्र को जो स्वर्ग से पृथ्वी पर उतरा था। हम में से हर एक जन को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि हम इस प्रकार के लोगों की श्रेणी में न हो। इस विचार पर मनन करें। चेलों ने कहा, यह सुनसान जगह है और देर हो रही है। लोगों को विदा किया जाए कि वे बस्तियों में जाकर अपने लिए भोजन मोल लें। पर यीशु ने उनसे कहा, उनका जाना आवश्यक नहीं, तुम ही इन्हें खाने को दो।
मत्ती चौदह अध्याय पंद्रह से सोलह पद एन आई वी से पढ़ें। मत्ती चौदह अध्याय तेरह से इक्कीस पद। व्यवहारिक कार्य। अपने जीवन में उपरोक्त चार कदमों पर ध्यान दें। आप उन्हें किस प्रकार से अपने जीवन में लागू कर सकते हैं? क्या कोई ऐसा क्षेत्र है जिसके बारे में आप प्रभु से बातें करना चाहते हैं? प्रभु आप सभी को आशीष दें। जय मसीह की।